अपनी मन पसंद फिल्में देखने के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा मोवी पार्लर बेल आइकॉन को दबाएं बार्र criminal करते हुआस तर बेल पार्लर उयार कर सbonus को लुटियुट yaniedere आइकॉन आप सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अंग्रेज़ों के जमाने में राजगड़ एक बहुत बड़ी जागिर हुआ करती हैं आज भी वहाँ पुराने जागिरदारों की हवेली उजाड़ पड़ी हैं किस तरह की चेंज़ेश चाहते हैं आप हमारी कंपनी के आर्किटेक्ट क्या चेंज़ेश करना ज़रूरी है यह तो आप ही से करेंगे इसके लिए सबसे पहले मुझे वह वहाँ देखनी पड़ेगी सर्वेश करने के बाद ही मैं आपको बता सकूँगा कि क्या चेंज़ेश की जरूरत हैं और उन पर कितना खर्च आएगा गुड हम चाहते हैं कि काम जल्दी से जल्दी पूरा हो इसलिए हमने आपके आश्राम की सेट बुक करा दिया राजगर में असिस्टर नेर प्रखाश आपको रिसीव कर लेगा कब लटेगा बेटा मां हफता भर लग सकता लेकिन परसो लड़की वाले तुझे देखने आ रहे हैं उनको मेरी फोटो देखा था ना फोटो अरे कैसा सरफिरा लड़का है यह जाना कैंसल नहीं कर सकता बिलकुल नहीं मैं चाहती हूँ जल्द ही इस घर में पहु आ जाए बाल बच्चों का शोर गुंजे इस मुल्क में बाल बच्चे तो सभी पैदा करते है मां मैं नाम पैदा करना चाहता हूँ काम करके अरे सुनते हो अब आप ही इससे समझाइए हम लड़की वालों को क्या मुदिखाएंगे पैटे तुम अपना जाना कुछ रोज चाल नहीं सकते नाई पैदा जी कंपनी का बहुत जरूरी कान है लेकिन जा का रहे हो राजगर राजगर यह तो बहुत ही अच्छी बात है ल अच्छी बात है अब मेरी गारी का वक्त हो रहा है मैं चलता हूं और के दूर है यह राजगर है बस कुछ 15 किलो मेटर है दिंडलने तक पहुंच जाएंगे लगता है जवर्दस तूफान आने वाला है तूफान और इस सीजन में नामंकिन है भाई में इस इलाके में बहु अच्छी बड़ी विरान हवेली है रोशनी तक नहीं है गजवाड़े उजडगे कोई देखबाल करने वाले में इस इस इक भूड़ा चौकिदा रहता है प्रवदा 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 बाई प्रवदागे कावड़े प्रवदान आने रहता है कि दर्वाजा किसने खोला है मैंने दर्वाजा खोलने की कल अंदर है तो बाबा यह आकेटेक्ट साहब हैं जिनके आने की खबर मैंने आपको भिजवाई थी अच्छा अंदर आईये आईये शुक्रिया सुनीर ये तनी हरानी से जहानों तरफ क्या देख रहे हो सुनीर जी यहां एक तस्वीर टंगी हुई थी लेकिन पिछले साल भोचाल आने के बाद गिर पड़ी लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि यह एक तस्वीर थी पता नहीं ऐसा लगा कि यह एक तस्वीर होनी चाहिए मुझे ता ऐसा लगता है तुम्हें आर्किटक्ट के बदले जासूस इस चर्की को हाथ मत अगाना फानूस गिर पड़ेगा फानूस हाँ बाबा यहां का इंतिजाम हो सकता है सर्दी बहुत लग रही है जी मैं अभी इंतिजाम किये देता हूं आप जारा बैचिए किया क्रामफोन कुछ आपका अचीब सभाइख उरा है प्रकाश आपका अचानूस हो आपकाश आपका असा आपका इसे मैं पहले भी यहां कभी आ चुका हूँ भाई सुनील जब तुम आज तक राजगर नहीं आये तो इस हविली में कैसे आ सकते हूँ नाचने क्यों मुझे यहां की हग चीज जैसे चानी पहचानी से लग रही है और आके टेट साहब यह सब सफर की ठकावड कर लगीजा है तुम ऐसा करो तुम यहां थोड़ी देर आराम से बैठो और जरह रिलाक्स को कम और रिलाक्स कि अज़िए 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 तुम ने भी कोई चीखनी सुनी सुनील आईसे रिलाक्स आराम करो कि अज़िए प्सक्षर झाल क्या है यह अरे यह तो किसी द्याती लड़की के पाउं का कड़ा है हाँ कि यह नाम था उसका नाम है कि उस्रोज भी ऐसी तुफानी राथ थी किस रोज तैको में तो वह गयी लेकिन सुनी तब यह रोज़ा तुम्हें कुछ हो गया है चलो में तुम्हारा कमरा देखाता तुम्हें कम एक नगोसे, क्या देखरो? और यहुआ देख रहे हो तुम, यह खूण के धब्हें जो मैंने लगाए थे तसीर नह पर आधी होगी यह मैं मईनहिक जानता लेकिन यह नैंने लगाए थे ठाकूर combin कि थाकुर बल्बीर सिंग यह यहां के आखरी जमीदार राजा थे यह उनी की तस्वीर है लेकन सुनी यह तुम्हें कैसे माल हुआ यह मुझे नहीं पता लेकिन यह ठाकुर बल्बीर सिंग है और वह खुम के धब्बे अपने हातों से उस पर लगाए है प्रूपची यृट प्रूपची यृट यूपची यूग कि जनना! पूजह आदार कि मुझे याद आ रहा है कि सब कुछ याद आ रहा है कि ना जाने कब की बात है यह कि शायद मेरे पिछले जनम की जब मैं इस पहाड़ी आलाके में इस ओफिसर बनकर आया था शायद किसी त्योहार का दिन था वो अजी सुनिये टीसी साथ यहां कोई सवारी नहीं मिलेगी क्या आज शिवरात्रिय कोई सवारी नहीं मिलेगी वह अच्छा यह बताएए यह फॉर्स ओफिस कितना दूर है चा इस तरफ घिस तरफ इस तरफ किस तरफ इस तराफ शुगरिया क्या हुआ कोच्वान गाड़ी क्यों रोक दी मेम साब कोई रास्ता रोक कर खड़ा है बड़ा ही धीट है धीट नहीं मेरा नाम विने है विने आप शयद राजगर जा रही है मुझे भी जाना है साथ में लेट चलिए बड़ी महरवानी होगी कुमर जी की बगगी में सवार होना चाहते हो तुम्हारी शामत तो नहीं आई जी नहीं अकेला ही आया हूँ सिर्फ ए यह कुमर जी कौन है जिने खाल उढ़ने का शौक है कुमर बलबीर से आप उनकी क्या लगती है कुछ भी नहीं फिर आप इस बगई में कैसे मुद्दत से उनकी हवेली में भी हूँ फिर भी आप कुछ भी नहीं लगती बड़े भोले हो तुम शयद राजगर पहली बार आ इन जंगलात में तरह तरह के जानवर हैं उने भढ़का ना मत शयर चीतों से नहीं डरता है शयर चीतों से भी ज्यादा खतरनाक हैं ये दो पैर वाले दरिंडे आदमी मैं उन दरिंडों को भी काबू कर सकता हूँ ये तुम्हारा होस्टा बोल रहा है लेकिन तजूरबा क कुछ और ही सिखाएगा ये तो वक्त ही बताएगा में साब कि तजूरबा किसको क्या सिखाता है कोचवान गाड़ी रोको ये गाड़ी क्यों आपने रोक आई आप उतर ही है क्या जी नहीं आप उतरेंगे आपका फॉरेस्ट ओफिस उधर है और मेरा रास्ता इधर बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी बहुत बहुत शुक्रिया तक नोचा है अचा इए चाड़न मजोध है आपको को खबर नहीं के गए ते हमारे आने की। मेरा ऊंचार हो गया था हूँगा हमें नहीं साब सची मैं भूल गया था ह Eddy चलो कोई बात नहीं कोई चायवाय का इंतजाम हो सकता है बिर्जु साब अब ही लाया साब ठाकुर को ठोकर लगई भाफ करना ठाकुर साब किसके तस्वीर है यह इस इलाके के जाड़ी दर्शाब कुर बलबीर सिंग्जी की इनकी मर्जी के खिलाफ सहाब यहां का पत्ता भी नहीं इल सकता हां किसने तांगी आप से जो पहले ऑफिसर थे ना उन्हांने लेकिन ये तो सब्सकर हैं उतारो से उतर यह पेजो हमारे कुमर जी की तस्वीर किसके हुकम से उतार रहा है मेरे हुकम से यह दफ्तर कुमर जी की जागीर नहीं है सहाब आते ही कुवर साफ की तस्वीर हटाने लगे दूसरे अफसर तो उनको सलाम करने हाजिर हो जाते हैं मैं यहां सलाम करने नहीं काम करने आया हूं काम नहीं रेंजर साहब एक छोटी सी बात कहूं आपसे हमारे सरकार के ताबेदार बनके रही है इसी में आपकी भलाई है बैर मोल लोगे तो पश्टाओगे नसीहत देना छोड़ी और यह पताएए क्या कौन है मैं मैं सरकार का ख खास आदमी हां तो खास तोर से याद रखो कि आएंदा इस दफ्टर में आना हो तो सिर्फ इजाज़त लेकर ही आओ अब तुम जा सकते हैं आँसे जारा तिरे उतार निकला अपने दफ्टर में से उसने आपकी तस्विर उतार फेंगी आते ही हावा में उड़ने लगा कोई बात नहीं अभी नया है ना कुछी दिनों में अपना काम समझ जाएगा तब तक जंगल के कटाई रोग दूं देम सेंग काम जारी रखो उस रेंजर से घवराने की कोई जरूरत नहीं है जो ज्यादा उंचा उड़ने की कोशिश करता है उससे हम जमीन पर ले आते हैं चला देखा निशाना हमारा सदा ला जवाब है कुवर जी वरना मैं क्यों शिकार बनती आपकी तो वो नया रेंजर मिला था तुम्हे रस्ते में कैसा है वो यह उन पुराने रेंजरों जैसा नहीं है जिन्हें आप आसानी से बसमे कर लेते थे यह कुछ और ही तेवर रखता है तेवर तुम भी तो रखती थी कर लिया ना बसमें मेरी बात और है मैं तो एक नादान हेतनी थी फज गई लेकिन राजा जी इस बार आपकी टक्र में एक मर पच्चा है लगता है कुछ कर दिखाएगा एक मामूली रेंजर क्या कर दिखाएगा उसकी आउकात ही क्या है अरे उसके जैसे तो 36 छोक्रे खरीज सकते हैं हम देखा साब एक दरख तो और गिरा दिया है यह सब ठाकूर क्या आदमी है जी हाँ साब आईए बंद करो या कटाई बंद करो वह कटाई प्रजा पर हुकम चलाने वाले तुम कौन हो सरकारी अफसर हूँ और यह तमाम जंगल भी सरकार के हैं यह तुमारे कुमर जी की जागीर नहीं है समझे रेंजर बाबू यह फूफा करने से पहले दफ्तर जाके नक्षे देखो नक्षे पिछले अफसर ने रिश्वत खाकर यहां के नक्षों में हेरा फेरे की है इसलिए मैं हैड ऑफिस से असली नक्षे अपने साथ लेकर आया हूँ हूँ और नक्षे पहले सभी लाते हैं जो बाद में रद्दी में बिखते हैं रद्दी में कामजारी रखो अब यहां कुहाणी उठा खबर्धार जो किसी ने कि यह सर तुम दफ्टर जाओ जी मैं आगे मुयाना करके आता है जी साब सुना नहीं मैंने नहीं कहा है साब ने कहा है के दो कि यह सकते हैं आजे कि आजके आजके आजाए नहीं आजया आजाए आयाै आजरी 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 आजारी, आजारी आजा, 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 आजा जंगल में ज़र्ने के किनारे गाना कौन गाय करता ये सबेरे-शबेरे बुल-बुल दुपहर में कोयल और रात में इसान की बात कर रहा हूं लू मैंने ड़की वो गाते सुना है आत मीठी आवास थी मीठी आवास लड़की लड़की खूबसूरत भी होगी हो सकता है मैं ठीक तरह उसे देख नहीं पाया क्यों उसने लैंप बुजा दिया था क्या लैंप कैसे लैंप ये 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 रॉसनी वाला लैंप सहाब कुछ लड़कियां जरा सरमीदी होती है ऐसे बकत में उन्हें रॉसनी नहीं चाहिए होती है क्या बखवास कर रहा है घबराये मत सहाब बिर्जू बड़े बड़े राज अजम कर जाता है पिछले रेंजर सहाब इसी क्वाटर में चंपा गौलन को लाया करते थे मगर ये बात मैंने आज तक किसी को नहीं बताई और नमरते दम तक बताऊंगा तो तुम समझते हो कि पि देहुदा बाते तो नहीं कर रहा हूं ये ओड़नी कुछ कह रही है अरे बुद्धू ये ओड़नी तो किसी जरने पार वाली लड़की की है मगर इस ओड़नी के पीछे उड़ते उड़ते आप जरने के उस पार मत चले जाईएगा वरना खटिया पर आपकी वापसी होगी क्योंकि राजगण वालों की और जरने के उस पार वालों की जानी दुश्पनी है साब ऐसा क्यों इसलिए कि वो लोग इस जंगल के पुरान कि इस तरफ की जमीन अपने कफ़े में कर ली बस फिर क्या था वो लोग भाले और कुलाडे लेकर टक्कर पर आ गए इस तरफ बंदू के थी इधर से ठाकुर ने ठाएं से बंदूख चलाई बिचरा उधर का मुख्या ठेर हो गया तब से अंधेर हो गया अब उसका बेटा इनी के निया मुख्या अब राजगर्ण वालों के खून का प्यासा है सरकार आप भूले से भी जहरने के उस बार मत जाएगा बूले से तो नहीं हाँ जान बूच के जारा हूं आ जाएए मच जाएं सबकार मत जाएं सरकार गयर सब गार कर जो लो को ौ आजा है आजा मैं आजार ई आजारे, आजारे आजारे, आजारे आजार, आजार, आजार चनाम चनारणी किया सिर्खिया तिरे माट निहारे चनम चनम की प्यासे अखिया तिरे माट निहारे कितनी सावट भी गए बीते कई बहारे चनम चनम की प्यासे अखिया तिरे माट निहारे इतनी सावर बी गए बीते गए बहारे आजा रे, आजा रे, आजा रे आजा, आजा, आजा Kôngल कि ऱरिम करे, आजा, मौँटू Κण भार्रो ऑर्रारे कि प म्हार जार्रो çocuk विक भार रे, भारू मैं संग पिया के सखे आखे लेपा हर फाबन में संग पिया के सखे आखे लेपा हम बिरहा में चले अके में कैसे हमरे भाँ ऐसी रंगर बिली रुक में अब तत मन को मारे चनम चनम पियासी अपिया फिरे बाट निहारे इतनी सावत भी गए दीते कई बारे आजारे आजारे दूर दूर को यलिया दूर को बोले और हमको तरभाए हा दूर को यलिया दूर को बोले और हमको तरभाए हा तब नहीं दौरों में सजना गुलाए अब लाए हा कब कब ख़बा आए हमको फिर भी कभी रहारे इतनी सावत भी गए दीते कई बारे चनम चनम के प्यासे अपिया तेरे बात नहारे इतनी सावत भी गए दीते कई बारे आजारे… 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 आजा कि अगर कि अगर कर रही थी पर यह और नी मेरी है बाबुजी मांग लेती कि चुराने क्यों लगी मांगते डर लगता था क्यों मेरे सर पर सीम तो नहीं नहीं और नी देदो ना बाबुजी क्या नाम है तुबारा चंद्रमुखी कि आरा चंद्रम कि शेजाई बाबुभी कि अगरा पहीं तुँए जानवर किसको कहा घोड़े को नहीं सवार को आज तक हमारे सामने किसी ने जुबान खोड़ने की कुस्ताखी नहींगी तुम्हारी ये जुरुत ठेरिये सरकार ठेरिये ये अंग्रेज बहाद्दूर का आदमी है नया रेंजर नया रेंजर बड़ी तारीफे सुन चुका हूँ आपकी मैंने भी बहुत कुछ सुनाया आपके बारे में उदर कहां से आ रहे हैं आप कहीं जरने पार तो नहीं गए थे जी हाँ गया तो था मत जाया कीजिए वहाँ बड़े खतरनाक लोग रहते हैं उस तरफ खतरनाक लोग तो एस तरफ भी हैं हमसे दोस्ती करके हर खत्रे से बचे रहेंगे आप कभी हमारी हवेली पर भी हादरी दीजिए वक्त मिला तो जरूर आउंगा शुक्रिया मैं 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 तुम्हें चुट्टी तो दे देंगे न मेरे साहब मेरी जेव में हैं यहाँ तो नहीं है अब सब्सक्रावें तुझे दिखाई नहीं देंगे मैं जब चाहूं सहाब से चुट्ति ले लूँ और जब चाहूं शाब की चुट्ती कर दूँ सच यकीन नहीं आता ले देख अभी कि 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 आज सोनपूर का मेला लगा है अगर आप ज़ूले में चिंग चुप हो चिंग जब याँ काम कर रहा हूं और तुम शेर सबाटे के लिए शुटी मांगरे शर्मी आती तुम्हें बहुत शर्म आती है शाब बहुत शर्मी रहो मैं सौनपूर का मिला बहुत मशूर है दूर दूर से लोग देखने आते हैं मुझे नहीं जाना है साब मैं तो बहुत बाहर जा चुका हूँ मगर साहब देखने का मिला होता है बड़ी रौनक बड़ी धुमधाम होती है बड़ी मिठाईयां इतने आती है घुड़के सेव और बरफ के गोले मलाईयां कुल्पियां पिर जू अपनी पक्वास बंद करो जाबे क्या का मैं मक्षे से कह रहा था यां जाबे बहुत मक्षी आए यां पर किस्के मस्क्याओं आप वो ओड़नी जर्ने पारवारी की लॉटा दी आपने बाद बाद की ओड़निया चुनरिया लहंगे आते हैं मेले में चूडिया खंखनाती है और खास दौर से जर्ने के पारवारी हर ओड़नी आप मेले में लहराती है सहाब अब जाओ मैं मेले में और बाबावा तु जा जाज़ा मेरी जान बक्ष्टू जा बस तर नहीं आप तो मैं नहीं जाताओं जाता हूं जाता हूं बग्रे साब किदरा क्या है वे बच्चा है साब में लेने दिर जूचा में लेने सुसान है कोई बात नहीं पिर किया अधिए सुक्षू यहाद है का ? वाँ वोओ वोओ ये तरह जूए तो तुमने भांग पी रखी है क्यों पते क्या करेंगे जूले पर बैट करें तुझे रहा था चंदा रानी अरी सुन्दर चूडियां देखिए चल तुझे पहनाओ तूही पहन ले मैं घूम कराती हूं मैं चूडियां पहिनू हाओ SI करती है एक दिन महीं तेरा घरवाला बनुगा तू मेरा घरवाला कोई राजकुमार होगा हाँ साथ समंदरपार से आएगा मुझे लेने जमीन मैं कारदूंगा अगर समंदरपार स आया तो इस जना में तो सवा मेरे किसी और की होई नहीं सकती अच्छा, तो जा, मेरे लिए वो बाली लाल चोड़ियां लेया सच? हाँ, जा ना, जा या दियो मा, या दियो वो हाँ, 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 हाँ चल चल के इन आखों की गजरिया जालन जवानी तरपाए मल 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 की है हल्की चुनरिया कि जितना संभालों गिर जाए चल चल के इन आखों की गजरिया जालन जवानी तरपाए मल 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 की है हल्की चुनरिया कि जितना संभालों गिर जाए चल चल के इन आखों की गजरिया चल, चल, चल के इन आखो के न घरिया मनवा पापो सु, चाहिक निकली फिरे बजरिया किसनी नजरियों के फिर चलाए चलनी हो गई मोरी चुनरिया, मोरी चुनरिया तिकर सकिर नहीं भाग न जाए मोही तरके वो जकनी खाए चल, चल, चल के इन आखो के न घरिया रुक, रुक, रुक मजो बन के ही रंया कनया दोरी नगरी में आये एक जलक बस दरस दिखा दिखाए चुनरिया में मुख्डा चुपाए रुक, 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 मधुपन की ही रनिया अपना भी दिल है पेम दिवाना तुम्रा अकेला दोश नहीं आया कहां से जाना कहां है इतना भी अब तो होश नहीं कहर नगरिया के बुलजी दगरिया हो जैते जोगनिया हो लच फुल जाए रुक, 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 मधुपन की ही रनिया द्रदी चले आकाश को छूने रइड़ चले आश आश को छूने लेके उठे जब तू अंग्राए इस पर कितना है भोला परदे सिया तोरी अकल्ब मैं सर्माई अकल्ब मैं सर्माई होते हैं जवाली के दिने से जैसी चिड़या के पर लग जाए चल चल के इन आपके दगरिया ये जालिम जवानी तरबाए ये मल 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 के है की चुनरिया के जितना संभालों गिर जाए मधुपन की ही रनिया तोरी नगरी में आए ओ एक जलक बत दर्स दिखा दिखाए चुनरिया में मुखरा चुपाए इन दिखाए जितना संभाए तर कि इन दिखाए और क्रच्पाए मुपन के जही प्रड़ है औरана आया आए खिर्स प्लत सब्दै कि छिंट वलने द repet आगर झिरले ये उर हम तोरमें काँ ऑरमें जिके बन 뉝शा वाग महीं दें हुआत मल्की है खलकी चनरिया नचो कर लगना जाए पर छल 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 के नेनों की गगरी कि ने बची कूट जाए छो छो छो, हो छो, हो में इचल का तराफटे हिने वाना सिंना ईयर को ! चल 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 के इन आखों की कखरिया बाबुजी बाबुजी तुम यहां क्या कर रहे हो बाबुजी आँखे खोलो ना किससे बात कर रहे पगली यह विचारा तो बेहोश है मैं इसे उठा लाया हूँ नदी में डूब रहा था नदी में लेकिन इन्हें तो वो क्यों तु इस पर्दे से को जानती है नहीं नहीं हां भाईया क्या मेले में आये थे बाबुजी बाची नहीं की मैंने सिर्फ नाची गए इनके साथ फिर यह मटकी का भंग पीकर लुड़क गए चलो ठीक ही जाकर मेरा वो जड़ी बुटी कर बाले आप अच्छा भाईया ब कौन है आप भाईया है मेरे और सारी बिरादरी के मुख्या भी यही तो तुम्हे उठाकर लाए थे नदी से पर बाबुजी तुम नदी में कैसे पहुंच गए वो भंग के नशे में क्या कुछ हुआ मुझे कुछ याद ही नहीं इतना ज्यादा मत पिया करो बाबु मैं त के धोके में पी गया पहले धोका होता है फिर आदत पढ़ जाती है खोश में रहना से को बाबु बरना किसी दिन सश्मुझ टूप जाओगे ठीक ही कहते हैं आप सर भी इतना भारी है मेरा बस आपनों का बहुत-बहुत धनिवाद अब मैं चलता हूँ ठेरो बाबुजी य राजगर्ण में क्या राजगर्ण में चले जाओ यहां से जी मैंने कहां चले जाओ यहां से और भूल कर बेस तरफ कदम नहीं रखता पापुची तो बहुत अच्छे हैं भाईया इन्होंने मंगलों की मां की जान बचाई है तो भूल गई राजगर्ण वालों को जिन्हो मारे बाबा का खतर कर डाना मैं उन लोगों मैंसे नहीं हूं मैं तो कुछी दिन पहले यहां सरकारी फॉर्स्ट ऑफिसर बन कर आया हूं कुछते हैं सब सब्धाकर के खुटे हैं चले जा यहां से मुख्या जी आपकी हवेली आप का अने तुम मैं कोई नहीं हूं मुख्या जी अपने साफ की तलस्व यहां चलाया मालूम न था कि आप दर्शन देदेंगे संभाल अपने साफ को और वापस ले जाओ आज के बाद तुम दोनों में से कोई दिखाय दिया त साफ मत बनाईए हम अपने दो पहरों पर ही चले जाएंगे साहब चले चलो चली कसमें चले चलो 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 बाबुची क्या सोचेंगे हमारे बारे में भाईया तुछ उसकी क्यों फिकर है चल आंदा चल कि ईओना उमांट कीम नियां दो कर दो! अरे बचो अरे देख के नहीं चलती तुम तुमने मुझे बचा लिया बाबुजी वरना मैं चुडएल बन जाती चुडएल हाँ इत्ती उपर से गिरती तो मरती नहीं क्या जवान लड़की बिना सुहागन बने मरे तो उसे चुडएल बनना पड़ता है हाँ अच्छा यह तो बड़ी अजीब बात है तुम्हें तो तुम्हें डर नहीं लगता का का तुम्हें ने मुझे मिलने जी मना किया था न ऊपशे में तुम चले आए है खुद देख लो जूट नहीं बाबुजी जाओ ना खुद देख लो चलो देखते हैं कहां ये तुम्हारी सुनेरी कोयल कहां है तुम्हारी ये सुनेरी कोयल अरे ये तो काली है क्या हरे ओ अरे ये क्या किया तुमने क्या किया नियुकर ये धांकनी अदो Caesar के पास होती है ना इतनी बड़ी वाली ओ एसी चोटी नन्नी मुन्नी धांकनी तो मैंने कभी देखी यह नहीं पुरी तुम समाजाओगी इस नन्नी मुन्नी धांकनी में हाँ मैं और इत्ती सी धांकनी में यह तो हो यह नहीं सकता हो सकता है कभी जील में अपनी पर्चाई देखी तुम ने उसी तरह तुम नहीं तुम्हारी परचाई इसमें समाज आएगी दिखाता हूं खरीजाबा खरीजाबा खड़ी जो रहा हाँ हाँ मुश्कुराओ मुश्कुराओ क्या हुआ धौंकनी की यार में आंख क्यों मारी तुम्हेनी मारी चंद्र मुफीजी अब सिधी करें रहो ना चंदा भाई या भुलाते हैं भागा रुको यह तो बता लीजा फिर कब मिलोगी पता नहीं जी चाहता हम रोज मेरा करें अच्छा अब मैं जाती हूं कल मिलूंगी यहीं किस वक्त जब यह कोईल कुकेगी न तब और कोई नहीं कुकी तो कैसे नहीं कुकेगी बाबुजी इस पेड़ पर उसका बसे रहा है तड़के ही खाने की तलाश में निकल जाती है और सरकार पेड़ कारते हो तुस रेंजर के बच्चे ने फोटो ले ली है वह सबूत लेके जरूर पोलिस तक पहुंच जाएगा अगर आपका हुक्म हो तो मैं कल रात उसे खतब कर दूँ पागल हो गयो क्या वह हमारा दोस्त है दोस्त की जान नहीं लेते आपको हमारे साथ चलना होगा क्यों आपके खिलाफ रिपोर्ट है बाबुजी मैं आ गई बाबुजी बाबुजी ये लो मैं भागी भागी चली आई और तुम पहुंचे भी नहीं अब तक कोयल की आवाज भी सुना नहीं देखिया तुम्हें अब शायद आवाज उस पार पहुंची नहीं होगी अरे कूप ना आज कुछ खाया नहीं है क्या और जोर से निगोडी और जोर से क्या मैं पूछ सकता हूं मुझे यहां क्यों बुला गया है आप सरकार को तो जानते हैं ना तो ठाकुर साहब आपकी सरकार है मेरा तो ख्य के आदमी हो कानून की रक्षा करना तो इसका फर्ज है थाब कुर्चाम ने रिपोर्ट लिखवाई है कि आपने इनके आदम्यों को की नहीं कि जमीन पर पेड़ कारने जरों का वो जमीन सरकार की है पेड़ सरकारी जंगलात के हैं तो तो मैं दर्ज करवाने वाला था जू पूटी रिपोर्ट तो आप लिख चुके हैं अब आपको मेरी सची रिपोर्ट भी लिखनी होगी मत भूलिए कि मैं भी आपकी तरह एक सरकारी अफसर हो इंस्पेक्टर अपनी अफसरी जंगल में जाकर दिखाएं मिस्टर विनय मत भूलिए यह पूली स्टेशन है यहां आप शिकार पर जा रहे थे ना जी आप जाईए इंस मैंने पढ़ता हूँ शुक्रिया कोईल भी चुप हो गई अब मैं भी तुम से बात नहीं करूंगी जाओ फिर अकेले बैठकर पेड़ों से बाते करना हां साहब यहां आपकी दाल नहीं कलेगी क्या मतलब कौन तुम जी फूमन आपके बिर्जु का लंगोटिया यार सरा इतरा है यहां के सब आफिसर सिर्फ एसपी साहब के आगे ठाक और की नहीं चलती वो कुछ दिनों में याद तश्रीफ लाने वाले हैं आप उनसे मिलिए वह आपकी बास जरूर सुनेंगे कर दो कर दो कर दो क्यों गए सरकार लगता है जाडियों के पीछे कोई शिकार चेपा हुआ है कौन चेपा जाडि में बाहर निकलो बरना गोली मान दूंगा चोरों की तरह छिपी क्यों थी लड़की कौन हो तुम जवाब दो कौन हो तुम चंद्र मुख्य वाक्या ही चांद सा मुख्या है यह चांद आज तक हमारी नजरों से बचा कैसे रहा भीम सेंग अपने इलाखे का चांद नहीं है सरकार चरने पार वाला है वहां के मुख्या की बहन है यह अब हम अकेले ही शिकार करेंगे जी सरकार महीरो का चंदर बुखी ए रुगजा ए रुगजा जाएगी कहा तू ए रुगजा जाएगी पुग रुगजा बड़ी लस्त होके आरे यह कंचल जवानी अगर तुससे संभाली नहीं जाती तो मैं हूँ ना तेरी चाहत तेरादरी वाला उस शहरी कमीने में क्या रखा है है तुने मुझे थपड मारा अपने होने वाले मार्त को थपड मारा आज में तेरी सारी एकड़ निकाल दुबाएं इस बाबू के साथ एश करती है बच्चलाण इस पर निकलाएगे निया चलाण कि लुओ यॉइ ध छाई रहों कि अख्न No कि उम आख्फ़ चाई ए as हैं अभ्स वाह्टू हैं उर भाह। हाह्टू हैं अभ्सूप इस को ça हुख तब तर जा फे इस ड़स है हुख तर जब तर जब तर जब तर फिए अगली बार देखनेंगा तुम कहांते बाबुजी, कहांते तुम जांते नहीं, मैंने तुमारी कि मीरा देखी कहांते तुम रो मत चंदा, फिर कभी ऐसा नहीं होगा, दुनिया इधर के उधर हो जाए, मैं कभी देर से नहीं होगा मुझे बहुत डर लगता है बाबुजी, कोई मुझे तुमसे चीन न ले मा उसे जंदा नहीं चोड़ूगा चांदा, मुझे काजम है तुमारी बाबुजी, बाबुजी बाबुजी इस तरह नंदेखो मेरी तरफ क्यो? मेरी सुपुच्छीन लेते हो सारी जिंदगी तुम्हे देखता रहूँ तो भी जी नहीं मारेगा बाबुजी Ma hak Fifa क्यों कि बाबुज्द ź बंद करो ये सब जाओ तुम लोग सरकार ये मुझरा चूब बंद करवा दिया उस मुख्या की बेहन को जब से देखा है भीम सिंग ये मुझरे वाली अदाएं फीकी सी लगने लगी है चंदर मुख्य को लाओ हमारे पहलू में मासूम अदाओं का खजाना है उसके पास उस खजाने पे नया रेंजर नाग जैसा कुंडली मारे बैठा है सरकार पुचल डालो उस नाग को ये कारिगरी है तुम्हारी और तब लोगा मुझे फॉला चाहिए फॉला तलवार और भाले बनवारे हो मुख्या जी आँ धुमाओ कभी न कभी तो राजकरवालों से हिसाब चुकता करना ही है बहुत बढ़ने लगा है हिसाब पहले हमारी समीने चीनी पड़े मुख्या का कतल किया और अब अब तो इस सथ लोगने वाली है क्या बक्ता तो कि तुम्हारी चंदर मुखी को आज कड़के उस बावुने पास लिया है कि तुन्हें अगर मेरी फॉली बारी बेहन पर इल्साम धराना मैं तरी सुभान के लोगा गार्धन काट देना मगर पहले चांद बीन तो कर लो रोज तो बहर को चलने किनारे मिलते हैं तो नो जल्दी करचंदा जल्दी कहां जा रही है जरने किनारे भाईया क्यों वो कोईल बोलने लगी है बड़ी प्यारी लगती है मैं जाओ भाईया चल अंदर चल चिपचाप घर में बैठ बहुत ठील दे चुका हूँ मैं तुझे कि थोड़ी ते में तो लौटाऊंगे भी उन्यगान आंदर चल तक हां को जो हो हुआ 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 यॉआ यॉआ हुआ कहां जा रही है चला अंदर मैं बाहर थोड़ी जा रही थी कोई पता भी हिला है तो ये समझा है के तु है शायद यू तेरी राहों में आउखों तो बिचा रखा है दुर्म दुनिया के सही मूँ से मदल उख न किया यू तेरे प्यार को सीरे में छुपा रखा है खेच लाया है तिरा प्यार चले आए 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 है य्यार चले आए है जाए है कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं जिन्दगी अग तेरी चाहत की सिवा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं तेरी तौजा या मुहाबत की सिवा कुछ भी नहीं आज तर्दी यहीं वार चले आए है खेच लाया है तिरा प्याँ चले आए है तड़ के दुनिया की विवार चले आए है तड़ के दुनिया की विवार चले आए तेरी चाहत में कटे उम्र जितनी है बाती तेरी चाहत में कटे तेरे चेहरे से नजर प्यार की एक पल ना हठे हम तेरी दुनिया में ऐ यार चले आए है खेच लाया है तेरा प्याँ चले आए है तड़ के दुनिया की विवार चले आए है की विवार चले आए है की विवार चले आए है रोकली हमको जो ऐसा कोई तू पान नहीं रोकली हमको जो ऐसा कोई तू पान नहीं क्यार के दुनिया में दाना कोई आपान नहीं हम न माने के कभी हर चले आए है फेच लाया है तेरा प्या चले आए है तोड़ के दुनिया की विवार चले आए है फेच लाया है तेरा प्याँ फेच लाया है तेरा प्याँ यहां क्या कर रहे है वो रेंजर किसी का इंतजार है क्या यह बताईए आप दुश्मन के लागे में क्या कर रहे हैं किसी की तलाश है क्या शिकार की तलाश में आया था लेकिन शायद अब नहीं मिलेगा भारी तूफान उठने वाला है मैं तो कहता हूँ कि तुम भी लोट जाओ ना तो मुझे तूफान का डर है और ना ही तूफान उठाने वालों का फिर ना कहना के खबरदार नहीं किया रेंजर साथ जा कहते हुआ कैंश जा खब खब कहते हुआ वालोगज कि तूफान जाब चुआए जाब चिर देए जाब झालोगज कि तुम झाल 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 तुम आ गए बापुजी मैं जानती थी तुम जरूर आओगे बापुजी तुम यहां कैसे तुम नहीं आई और मैं तुम्हें देखे बेना रह नहीं सका भाईया को तो पता नहीं चला बापुजी तुम तो एक तम भीक गया हु बापुजी आख की पास बैठो आख यहां बैठो फिर कभी ऐसा मत करना चंदा मैं मजबूर थी बापुजी तुम नहीं आई तो ना जाने कैसी कैसी बाते मन में आने लगें कई मेरी चंदा को कुछ हो ना गया हो पिजलियां कड़कने लगें बारिश ने चारों तरफ से घेर लिया और फिर मेरे अंदर एक दुखान सा उठने लगा मेरी चंदा ठीक तो है न उसे कुछ हो तो नहीं गया फिर मेरे से रुका ने गया तुम्हें देखे बिना मुझे चैन कैसे मिलता चंदा और यह क्या तुम रो रही है तुमने मेरे लिए इतने दुख उठाय बाबुजी और मैं मुझेली यहां चैन से पढ़ी देगा बगवान करे हमेशा ऐसा ही हो जितने तुफान जितनी बिजलिया हो वो मेरे हिस्से में आ जाए और सारे सुक, सारी खुशिया तुमारी जोली में भड़ जाए तुम हमेशे चैन की नीन सोती रहो जंदा नहीं बाबुजी तुम्हें छुकर कहती हूँ अब तुमसे मिले बिना मैं कभी नहीं सूँगी मुझे अपने दुख सुका साथी बना लो बाबुजी मैं तो मर कर भी तुम्हारे पास रहना चाहती हूँ सच बाबुजी, मर जाओंगी लेकिन तुम्हारे साथ ही रहोंगी हसुगी तो साथ हसुगी, रहोंगी तो साथ रहोंगी तंगा कमीन ये पत्माश, आधी रात को हमारी इज़त पर हाट डालने आया है मैं तो जाओंगी तुम्हारे मेरी चांड ले मुख्या मगर मेरी मुख्वक पर ऐसा नीच और जूटा इलजाम मत लगाओ तो तो तेरी ये बाबुजी, बाबुजी बाबुजी मैंने कहा थाना, आएंदाई हाँ आया तो तेरी लास बाबुजाएगी मरी बहुत मुख्वक पर कीचर मद उचाना तुम बाबुजी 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 जांते मादर अव्म ते झाल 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 चंदा पगली बाईया, बाईया चलोगी आमेरे साथ जब पूछ अपने बाबु से, तुस्से ब्या करेगा जब पूछ बाबु जी, मुझसे ब्या करोगे हाँ, चंदाद अगर तुम्हारे भाईया इजाज़त दें तो जब जब चर्णाद चंदा, बाबु जी के गहाँ पर बूटी कुटकर लगा देना मैं जरा काउं होकर आता हूं अच्छा बाबु जी चंदाद कि कि अ्यांट इसे हैँ अ यह हैं तू स्रेंजर ने जमीने वापिस दिलवाने का वगदा किया है मुख्या से अगा सरकार भारी ब्रादरी के सामने यह ख़ब मुझ तक पहुंचाने के लिए तू क्यों चला आया अपने मुखिया से खद क्यों कर रहा है मैं दो कुछार कतल भी कर सकता हूं सरकार ये चंदर मुखी पर लट्टू है सरकार हां और इसने बताया कि मुखिया चंदर मुखी का ब्या उस रेंजर से कर रहा है हां व्या उस रेंजर से हां हुजूर इसलिए आपकी शरण में आया हुजूर आप तु बहुत ताकत वारे माहिबा ठीक ठीक है उधर की खबर इदर पहुंचाते रहो इनाम में तुम्हें चंद्रमुखी मिल जाएगी और यह इनाम जल्दी दिला देना माई बाप वालना अगली एकादशी को चंद्रमुखी का बया उस शहरी बाबू से कर दिया जाएगा अरे एकादशी तक बाबू चलती रहेगी अच्छा भीया लेकिन तुम जल्दी लोटाना शहर जा रहा हूं दो चार उस तलग इंग लिए और फिर दहस के लिए सामान जो इकटा करना है तुझे कोई खार्शी चाहिए तो बोल नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए भीया बस तुम जल्दी लोटाना बाबु है ने तरी देखवाल करने को अकिले तो मैं पढ़ जाओंगा जब मैं तेरा व्या करके तुझे विदा कर दूँगा नई भईया मुझे नहीं ब्या करना मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओंगी पकली कहीं इतनी बड़ी हो गई बच्पन आभी तक नहीं जाओ घर जाओ मैं चलता हूँ कि अजीब जगह है एक्टम सन नाटा कि इतनी शान्ती है यहां है ना है तो ख़व बार यहां कर घंटrah रहती हूँ हम अकेली उस वक्त मैं अकेली नहीं होती अबीट है तो पिर कौन होता तो मेरे साथ ये यह सब देख रहे हो यह सब हमारी पुर्खों की समाधियां है और वह मेरे माँ और कि जब मैं यहां आती हूं तो ऐसा लगता है कि यह सब मेरे पास है मुझसे बाते कर रहे हैं आव बाबुजी उनका आशिरवाद ले आव जो मर चुके हैं वो वो आशिरवाद कैसे देंगे देंगे बाबुजी इस दुनिया में कोई नहीं मरता जिन से सच्चा प्यार हो हमे कर दो कि बाबची है कोई है अरे तुम तो बिल्कुल भीग गई हो एक आपको तुम ही पहने है नहीं नहीं में ठीक हूँ अरे कही ठंड लग जाएगी तो बीमार पजाओगी वहाँ जब जाएगी पुम दो भी तुम डब रजाओगी कुल भीग तुम जर्था रुद्वी आर्ज अजब मस्तानी है बर्खा रुद्वी आज अजब मस्तानी है खुन नहीं जारा खुन नहीं जारा पड़ी तुम्हारी है बर्खा रुद्वी आज अजब मस्तानी है खुन नहीं जारा पड़ी तूपानी है बर्खा रुद्वी आज अजब मस्तानी है बर्खा रुद्वी आजब दोनों तरफ वही दिल की लगी है तू भोड़े क्या तू भोडेश ऐस हुआ करू क्या तू भी करू क्या देखा रुद्वी टू ली की वीन खीए मे कि प losing क्यों अन्दर आग लगी है बाहर पानी है खौन नहीं जो आरों बरी तूफारी है पर खार तुबी आज अजब मस्तानी है कि अजब मस्तानी है बाहर जो तुफा वही अब सीने के अंदर लगता है बाहर जो तुफा वही अब सीने के अंदर लगता है तन सीने पट रही आज एक चुनरी क्या पहूं कैसा जद लगता है जद लगता है जनम जनम की प्यास तो आज बुझानी है खो नहीं जना राद बड़ी तुफानी है पर खारुत भी आज अजब मस्तानी है खो नहीं जना खो नहीं जना राद बड़ी तुफानी है पर अजब आजब अजब आजब आजब को अजब आजब की तरह अंदर का खुतरा है तेरे तबेला नहीं यह चुपए साले हजाम थी तुम्हें मेरी इज़ाज़त के बगर तुम अंदर कैसे आए आपकी इजाज़त की अब जरूरत नहीं है मुझे रेंजर बाबू ऊपर वालों ने भेजाए मुझे हां क्या मतलब देखता हूं इस बार आफ हविली पर हाजरी दें कैसे नहीं आते आपके बड़े आफसर साब आये हैं उन्हेंने आपको फॉरन बुलाया है एक्सलिन शेंपेइन कुआ साब एक्सलिन शेंपेइन ये तो लाजवा भाई इस अ वेरी रेर ब्रैंड इंडीड येस आपदार टीफो साब की सवारी जब लोटे ऐसी छे बोतले इनके साथ भीजवा देना जी सरकार सरकार रेंजर बाबू रेंजर साब बहुत खूँ आखिर हमें सلام करने आना ही पड़ा तुम्हें मार्फ कीजीगा आपको नहीं, टीएफ असाप को सलाम किया है मैंने ठाकुर साथ, मेरे बड़े ओपिसर यह है बिने ये क्या माज रहा है, हमने सुना है कि तुमने ठाकुर साथ के खिलाफ रिपोर्ट किया है अपनी ड्यूटी किये सर, सरकारी जंगनों से पेड कटवाए गए है अब बट वाट्स दे प्रूफ, सबूत क्या है तुमारे पास ये अदालत को टै कर लेनी दीजी सर अदालत से पहले हमको टै करना है, रिपोर्ट वापस ले लो, वीद्ड्रॉइट ठाकुर साब यही चाहते हैं सर, बीम सिंग के जरिये एक मोटी रखम आफर की थी नोने वाट्यू में, हम तुमको विश्वत देकर ऐसा करने को कह चाहा है मैंने तो ऐसा नहीं कहा सर, आप ही बहतर जानते है तुमको वो रिपोर्ड वापस लेना ही होगा, यह हमारा ओर्डर हाई ठीक है सर, आप अपना ओर्डर लिख कर दे दीजी मुझे ताकि सबूत रहे के गलत काम मैंने नहीं किया, आपने करवाया है यह दो स्टार की है, तुमको वो लिखा हुआ ओर्डर चाहिए है तुम्हें नहीं जाने दूगी, भाइया भी शहर गए है, और अब तुम भी जाने लगे, नहीं सिर्फ दो या तीन दिन की दुबात है मेरी चंद्रमुखी जी नहीं, एक दिन के लिए भी नहीं जाने क्यों मुझे डर लग रहा है पाभुजी, तुम चले गए, तुम्हें एक्दम अकेली हो जाऊंगी और अकर मेरी बदली हो गई, तो भी तुम अकेली हो जाऊंगी देखो जंद्र, मेरा अपसर राजगर से मुझे कहीं और बेच रहा है मुझे शेहर जाना है, बड़े साथ से बात करनी और वो और रुकवाना है, बस गया और आया और अगर वो ना माने तो? ना माने तो तो वह नोकनी छोड़ दूगा वो हमेशा हमेशा के लिए अपनी जंदा के पास आ जाऊंगा अच्छा, तो चलो मेरे साथ कहां? कुल देवता के पास उनका आशिरवाद लेकर जाना मैं, मैं उनसे प्रात्ना करूंगी तो तुम्हारे बड़े साथ जरूर मानेंगी तुम्हारी बात जदो मैं पूजा की ठाली लेकर आती हूँ अब किया आओ चलाओगी यही है बाबजी, आओना जवाला बुजगी जवाला बुजगी तो क्या हुआ? यह बहुत बड़ा अप्शगुन होता है जिसकी जवाला बुज जाती है, वो मर जाता है ऐसी मनुस बाते नहीं करते चलता नहीं, यह सच है बाबुजी मैं मरना नहीं चाहती तुम्हीं मिलने से पहले मैं मौत से नहीं डरती थी लेकिन आप, मैं जीना चाहती हूँ तुम्हारे लिए जीना चाहती हूँ चप्राव चप्राव इतनी बड़ी सजा मत दुख खुल देता अभी तुम्हें सुहागन भी नहीं बनी अब तुम्हें सुहागन बन गए अभान साक्षी है पापुजी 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 जदी लोटना मैं तोभारा इंतजार करौँगी बढबची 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 कि अधिया खबर लाए हो धूमा सरकार मुख्या दो दिन के लिए गहों से बाहर गया हुआ है और अज वह बाववी चला गया है पीम सिंग तब तो मैदान साफ है हां सरकार कि अधिया हुआ ए यह दो चंद्रमुख्य को कि इसके दुछन बना दे यूदिवा जल्दी बना दो सरकार बना लोगा है कि website अामारे लाके में लाना होगा जो मगर उसके लिए अपकी मादद चाहिए सरकार हम सब कुछ करेंगे तुझे दूला बनाने के लिए बस तू भीम सिंग को चंद्र मुखी तक पहुंचा दे ए चिनर्या एक बार फिर उड़ जाना उन तक खींच लाउने शहर से उनके बिनाब दिल नहीं लगता है री अज़ता बाबु तो चला गया आज तुझे कौन बचाएगा मेरे साथ जंदे के पाच्छा ने के पॉलन बनागा जिस नहीं चोड़ेंगा पहले सुखाग राट मनागा आए! आपकार! आपकार!! आपकार! आपकार! हुआ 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 है हुआ हुआ है अब भाग रही थी मेरी दूलनिया बहुत भाग रही थी अब कैसे भागेगी अब तो तुझा धूमा की दूलन बना है चाल यह धूमा की दूलनिया यह सब मेरे दोस्ति चाहती करवाने आये मेरे अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो है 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 हम एक बार जिसकी तमन्ना कर ले उसे हासिल करके ही रहते हैं करके ही ही आए sabr.. अप्रुआ!!! वाओओओव आप्रुआओव अभूखव ए चाने! आपूआओव रिरूँ ए पर वाओदप अभूज ओराएद! जाप पर राएदम... पर राएदमे! आप्राएद! आप्राएदमे! वो न मां रच्षित नहीं ध्यां, हट्या मेरे रास्थprehरे कई है, जिन्दकी आप बर्बाद कर चुके हो अब एक और जिन्दकी बर्बाद नहीं करने दोगी तू हट्की हैया नहीं तू मुझा हुआ है है और चंद अधाव और पर वी निवे है है चंद करना पर चंद देख इतना सारा दार्ड़ कर शामान लाया हुँ है तेरे लिए जैंड जैंड काचचा जी जैंड जैंड नाम आब आब क्या के सू चन्दा तुम्हेरे साथ नहीं है नहीं क्या बात है अभी अभी मैं शहर से लौठा तो घर पर नहीं चुले पर खाना भी जला पड़ाए इन दिनों वह तुमसे नहीं मिली नहीं मुक्या में तो iPhone दूध दिनों 결b बहार गया वा था तो फिर वो गई कहां जरूर उस पर कोई आपति टूट पढ़िए चलो बाबू उससे ढूंडते हैं चन्दा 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 मुक्या मुक्या पूपला मुक्या महाजी अान महाजी खून के तभे चन्दा को गजा लिजा नहीए अ लब के लेंक, ली लेऊ लो कि आसे लो कि तकुम जंदाओ! जंदाओ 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 जा राज़ जा क्षूचर अल्व कि लको तो लोग जो जा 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 Paul जन्दाब जो जिंग जए जन्दाब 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 मुविच जन्दाब करें जन्दाब जन्दाब का बाफुछ अरी? तो मैने वी चिसके आवाथ backup मुझा मुख Learn अब नहीं बाबू हमने नहीं सुनी एक यह चंदा मुख्या यह चंद आरी नहीं हम तो मेरे साथ कि आपने है कि आपको उसकी आवास सुनाई नहीं देती है नहीं बाबू यह सिर्फ तुम्हारा वहम है बाबू कोई आवास में कि आपको कहां कहां ढूंड रहा था कलू तांगे वाले ने मुझे बताया कि आपका हली वापस लॉट आपको नहीं आए साहब चंदा की तलाश में भटक रहा हूं तुमने उसे कहीं देखा चंदा क्यों अपने घर में नहीं है वो नहीं उसे ढूंड ढूंड के परिशान हो गया हूं ना जाने कहां गायब हो गई यह वो गायब कहीं करें क्या साहब मैंने दो दिन हुए देखा था वो भीम सी जर्णे के इस पार लड़की को कंबल में लेपटे वे लाए था और हवेली की तरफ ले गया है हाँ करें अरे इस आप हमेली में मच जाई हैं मुख्या जी आप कि अधर तो हम चंद्रमुखी का है कौन चंद्रमुखी मुख्या की बहन चंद्रमुखी बोल ठाकुर, का है वो? यहाँ कोई चंद्रमुखी नहीं है, तुम्हारी जुर्णत कैसे हुई यहाँ आने की? सीधी तरह बता दे चंद्रमुखी का है ठाकुर, जुर्णों में तेरा खून पी जाओंगा इंजिंग, शुर्जान बोल कमीने चंद्रमुखी कहा है हाट मार डालो इस रेदर का बच्चे को यहाँ और लाश उठाकर नदी में फेग दो अकॉल माइ तुझे क defenders आ संक acity जयां मैं तुझे जिंदा नइतरो गतेकूर है यह बहुत भंटक है मुझक है! शकलिए शकलिए ओोचट गजफंड़ षीए कलिए है AllS अभी दोक्तर साहफ आरे डॉक्तर साफ्भ बावजे की जान बचा लेटी जल्दी जटों जखमी है इनकी जान पर नहीं दो जटेन लेकरो अब फिक्र की कोई बात ने तुम्हारे बाबुजी अरे बही कहा खो गए तुम कैसी तबियत है अब चंदा ये दवा पी लीजे तुम कहां चले गई ती चंदा मैं तुम्हें ढूंटे ढूंटे पागल होगा जा रहा था देखें आपकी तब्या ठीक नहीं है ये दवा पी लीजे और यहां लेट चाहिए कैसी बाते करें तुम और ये ये लिबास तुम्हेती बदल कैसे गई चंदा मैं चंदा नहीं हूँ तेखो मजाख मत करो मेरे पास आओ अब ये बबुजी के पास आओ चंदा क्या हो गया तुम्हें डोक्रवापूजी अपने बिस्तरव वापिस अलिए छोड़ो अपने आप चुप-चाप लेटे रहिए आपका निवाग इस बहुत परिशान रहा है इस इन्यक्षण से आपको बहुत आराम मिलेगा है रिजरी के वज़े से कई बार बरीज उल्टी सीधी बाते किया करते हैं ऐसे बरीजों का खास खाया लखना पड़ता है यस डॉक्टर माजा आप जार आप जारे आप जारे आप जारे हिए dalla कि ए कि और आज़ आचांहे कि अचरण तुम कहाँ हो जंदाँ करहतो है कि तुबरी आवाहस सुनता हुँ कि तुम्हें मैंसूस करता हूं कि तुम्हें सामने क्यों नहीं आते हैं कि क्या तुम्हें अब मुझसे प्यार नहीं चल्दा बन बन भट की पागल मनवा तेरे प्यार को तरसे ठन बन भट की पागल मनवा तेरे प्यार को तरसे ठक्यां फूड के रोएं जैसे बादल तूट के बर से एक पल चैन पढ़े ना हम को बल पल तुझे कुपारी जनम जनम के वासी अखिया तुरे बात निहारे कितने सावर बीठ गए बीते कई बहारे आजारे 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 जंदा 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 इस आप यह कौन किरपड़ा अरे जर देखो दो पर यह तो बेहुश मालूम होता है इसे उठाकर जीब में ले आओ यह अच्छा है उठाओ सुनू जी इस बैट का प्रेशन कहां गया पता करता हूं ठीक बिल्कुल में शक्राइब क्या बात है जिस्टर यह देखिए डॉक्तर कल हम बेकार ही उस बचारे को पागल समझ बैठे किसी को भी घलत फहमी हो सकती है बिल्कुल तोबारी सूरत तो इससे पहले तो कभी नहीं मिलेगा नहीं लेकिन जरूर उसकी जिंदगी में मेरी ही शकल की कोई लड़की होगी पर वो गया कहां क्या बताओं सूपरिटेंडिंडेंडींस आपका अपनी चंदा को तूंता पिड़ता हूँ ना जाने ठाक उन्हें उसे कहां गयाब कर दिया है जबसे चंद्रुखी लापता है साहब दीवानों की तरह इधर उधर भटकते रहते हैं सहाब फिकर मत कीजिए, हम पूरी इंक्वारी करेंगे, आप बिल्कुल परिशान नहों, Mr. Binne परिशान कैसे नहों, सुपरेंटेंडेंडन साथ, यहां के तमाम अफसरों को धाकुर बल्बीर सिंगे खरीद रखा है, मैंनी तो कोई बास सुनता ही नहीं है सर, मैंने सुनाया आप इंसाफ का साथ देते हैं, अब तो सिर्फ आप ही का इसरा है, तो सिर्फ आप ही का इसरा है तो कल रात को जो पेशन यहां से गायब हो गया था, वो राजगार फॉरस्ट आफिस में है तो ऐसा करो, वहां चली जाओ, और उसकी कंडिशन के बारे भारे भी रिपोर्ट देती रहो, ओके? राइट सार कमाल है, खाने से निकले थे सुबा, और आप शाम को वापस आ रहे हो, गुरू, क्या चक्कर है? भुमन, तू घंचकर है, मुझे तंग मत कर, मुझे चक्कर आ रहा है, फिर तो जरूर कोई चक्कर है चक्कर यह है, कि बाबुजी पागल हो गए है, मुख्या के घर में चंदा का इंतिजार करते हैं, कहते हैं, वो उनसे मिलने आती है, उनसे बाते करती है, और तू ही बता, अरे जो मर गई हो, वो लोटकर आ सकती है? मेरा मतलब है, उसका भूत आता होगा, भूत? हाँ, अबे भूत नी के, हट, भूत भूत कुछ नहीं होता है, मैं सच कहता हूं विर्जु भहिया, मेरी मा कहती थी, पीपल के पेड़ पर भूत होता है, तू कभी पीपल के पेड़ पर चढ़ा था? हाँ, कई बर चढ़ा तो तेरी मान सही कहती थी, तुझको देखा होगा अबे नहीं होता है, अरे होता है, सुनिये होता है, होता है, क्या भाण? मुझे माप कर दो मेरे कोई कुसूर नहीं है सब खुमन की शरारत है मैं तो भूस से बोडरता हूँ मैं चंदा नहीं आशा हूँ मैं हॉस्पिटल से आई हूँ तुम्हारे साहब वहा पना पर्स बोलाए थे अब समझा बाबुजी ने आपको देखा होगा और वो आपको चंदा समझ बैठे होगे अच्छा ये तो बताओ ये चंदा कौन है क्या हुआ उसे ये एक लंबी कहानी है आप बैठिए मैं आपको सुनाता हूँ आईए ये है उस बिचारी की दुग भरी कहानी हम सबको तो विश्वास है कि चंदा इस दुनिया में नहीं है लेकिन बाबुजी नहीं मानते उसकी तलाश में इधर उदर भटकते रहते हैं इस वक्त तुम्हारे बाबुजी कहां होंगे आगे बाबुजी हम कहां कहां ढूल रहे थे आपको रहे में आपको ख्लिट хотелबूल उसकी झार भृबूल तर प्लिट लिए हां दो कहां रहे हैं अे यह… तुम मेरी चंदा नहीं हो मैं आश्या हूं हॉस्पितल में आप मुझसे मिल चुके हैं नाजाने क्यों हर सुरत में मुझे अपनी चंदा नजर आती है लेकिन नहीं तुम चंदा नहीं हो मेरी चंदा ये है मेरा दिल मेरी आत्मा जानती है इसे नाचाने कहां चली गए ये मुझसे रूट कर किसी के चले जाने से जिंदगी खत्म तो नहीं हो जाती वेने बाबो चंदा थी मेरी जिंदगी उसके बिना हर सास एक बोज है मुझ पर तुम नहीं चानती किस तरह तड़ब तड़ब कर जिने के सजा काट रहा हूं मैं सब सुन चुकी हूं दुख पांटना चाहती हूं मैं जाने क्यों चंदा का दुख अब मुझे अपना सा लगने लगा है अरे यह क्या आप आप रोने लगी मैं मेरी चंदा के लिए आप आखे लिए आखे लिए कि अज़ा तुमने वो मुझे बुला रही है कौन मेरी चंदा मुझे बुला रही है विने बाबु साब कहा जा रही है मिराद गये कहा जा रहे है साब रुख जाईए आजारे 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 आज तुम इस वक्त? चंदा का है? मैंने अभी उसे देखा आपने उसकी आवाज ही सुनी नहीं तो यह चंदा कौन है? चंद्रमुखी मेरी चंद्रमुखी हम दोनों का ब्या होने वाला से लेकिन धाकूर के आदमी उसे यहीं कहीं ले आया धाकूर के आदमी? कब की बात है यह पिछली हफ्ते की मैं दो दिन के लिए शहर गया वो तब से गायब है लेकिन मैं जानता हूँ वो यही है इसी हवेली में ज़र ठेरो इसे पहचानते हो? आप तो इस कहा से आया? यह कड़ा तो मेरी चंदा का है का है वेृ वो? भोली न, का है वो? वह अपनी सदुनिया में नहीं ही विने यहे ऐसा नहीं हो सकता वो मुझे छोड़का नहीं जा सकती उसना मुशे बादा किया था वो यहा आं इथी विने मैं ने उसे अपनी आँख से देखा था और ये भी देखा था, कि ठाकुर की हवस का शिकार होने से बचने के लिए उसने अपनी जान दे दी चंदा अब इस दुन्या में नहीं है विने, ठाकुर ने उसे माह डाला माह डाला, मेरी चंदा को कहां जा रहे हूँ, मैं उस ठाकुर को जिन्दा नहीं छोड़ूगा, मैं अपनी चंदा की मौत का इंतकाम लूगा हट जाही मेरे असर से पागल मत बनू भी नहीं, खुद अपनी जान कवा बैठोगे, ठाकुर के पास बहुत ताकत है, उसके पास हत्यार भी है और हत्यारे भी, तो मगे लिए उसका कुछ नहीं बिगाड सकते तो फिर मैं क्या करूँ, मैं किसके पास जाओं, आप साथ देंगी मेरा, आप भी तो ठाकुर के जुल्मों का शिकार है, बोली आप मेरे साथ चलेंगे, कहा, पुलिस को बयान देने, बेकार होगा, यहां की पुलिस ठाकुर के मुठी में है, मगर एसपी साब ऐसे नहीं है आजकर वो यहां आए हुए, देखे, सिर्फ आप ही एक चश्मतीर का वाहिस कतल की, अगर आप एसपी साब को सब बता देंगी, तो मुझे यकीन है कि वो ठाकुर को नहीं छोड़ेंगे, प्लीज, आप अभी मेरे साथ चलेंगे, प्लीज, आप अभी मेरे साथ चलेंगे, निशा जी मैं आपके सामने हाँ जोड़कर कहता, तो आप मेरे साथ चलेंगे, प्लीज, ठीक है, इतनी राद गए मालिक के दुश्मन के साथ, कहां भग रही हो मलकीन, पुलीस थाने, हट जाओ, रास्ते से, हटने नहीं, हटाने आया हूँ, और मालकिन, आप से तो ठाकूर साथ निपट लेंगे, लेकिन इस से मुझे अपना पुराने हिसाब चुकाना है, कर लेकिन राओ, कर ठाकूरूक ढुरण से जार्दूक ऱुरां इस थाने पुराफ के राध, क्यांनी औरिए अट्टीब्री हो से कुराँरूक झाने पुराने पिसे फèceफिर पeल्साइज के आएएएएएएएएएएएए पॉलिस को सबूत चाहिए चंदा मैं सबूत कहां से ना हूँ कहां से ना हूँ चंदा लेकिन मैं तेरी मौत का बदला जरूर लूँगा सबूत मिले या ना मिले मैं आशा देवी आप मेरी मदद करेंगी मैं तो आपकी मदद करने ही आया हूँ वेने बाबो चंदा अरे चंदा अहां चंदा वो देख चंदा अरे चंदा तू अरे चंदा चंदा अरी चंदाओ काहे डग नदिल तेरी चालरी सकी आज है अजब तेरा हालरी सकी नदिया गई थी कगरी उठाए दिखा कोई पथ में खड़ा मुस्ताए ऐसी घब राए के पूछो मत हाए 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 हो मेरा बाला उलच गया बालों में दिया गिर के जिमत गई गालों में हाए मेरा बाला है मेरा बाला ऊलच गया बालों में थो Base के लुगर कि अ भूज़ करेवा किसे मिलकर आई, है कोई हर जाई, बंदी है जल जुटी, देखे चुरी तूटी, क्या जाने, सकी तू क्या जाने, दुनिया दिल की पाली, मैं गोरी दिलवाली रज भी मेरे गालों में जहर भी है रंगीन गुलाबी प्यालों में पल में जए तो उत्रे नजालों में वो मेरा बाला उलच गया बालों में बिंद्या गिर के जिमत गई गालों में मेरा बाला है मेरा बाला उलच गया बालों में जाभुई हुजली चुनरी हो गई मैं ली चुनरी खाट तेर लांजु पट्टा रंदी के सापता रंदी के सापका रंद लाए तिर मेरी अंदर आए मेरा लहंगा घूमे सारे बस्ती जूमे जैसे के पिछले सालों में धूम मचाती थी नगरिया वालों में शोर बही है पिरमत वालों में रे मेरा बाला उलच गया बालों में मिंदिया गिर के चीमत गई गालों में गालों में मेरा बाला उलच गया बालों में जला बालों में आपने अपनी आखों से देख लिया सब्साब कि चंदा के गाओं वाले भी धोगा खा गए उसके करीबी लोगों तक को शक नहीं हुआ कि वो चंदा नहीं आशादेवी हैं बस अब एक बार सिर्फ एक बार ठाकूर इन्हें चंद्रमुखी के लिबास में देख ले मुझे यकीन है उसके पैरों तले जमीन के सक जाएगी ह और फिर घबराट में आकर अपने गुनाओं का सबूत वो खोद आपके हवाले कर देगा इसपी साथ अब सिर्फ आपकी मदद की जरूरत है प्ली सिर्फ इतनी दर्खास्त है आपसे प्लीस ओलेट मिस्टर विने मैं आपके साथ हूँ थैंक्यू सैं थैंक्यू फरी मॉच जलो जी सकार कर दोने अधने खर वान झाल जापके कशो अदो जाड़्ीं, वच्छवाने घरी लोगीं, वोच्वाने शानाके कि एंदेश्वान् थे पाराई, ऌएके मैं वाले क। जी एंदेश्वाने वेदाश्वाने शूणी एफ वोड़ीं साहीं वोड़ीं ूव्छ एंध के तो कोई भी नहीं है क्या बखवास कर रहे हो तुम्हें दिखाए नहीं दे रही वह लड़की नहीं मालिक लगता है आपको धोका हुआ है धोका मैं कि गाड़ी वापिस हवेली की दर्व ले चड़ू जी मालिक की हुआ हुआ है कि बड़ी तुफानी रहता है सरकार मैंने सब खिड़कियां बंद कर दिया और कोई हुकम नहीं जरूरत होगी तो मैं बुला लोगा जाओ जी को ने पहचाना नहीं मुझे ठाको तुम्हें अंदर किसने आने दिया यहां आने के जुरत कैसे की तुम्हें कुछ कुराना हिसाब किताब बराबर करता है कैसा हिसाब किताब डरो मत आज मैं यहां तुमसे लड़ने नहीं आया ठाको चंद्रमुखी ने बुलाया मुझे चंद्रमुखे उसने 8 बजे मिलने का वादा किया है क्या पक्ते हो तो मैं सच करता हूँ वह मिली थी मुझे शायद सपने में या नरू थी इसकी आप रू को नहीं मानते हैं लेकिन मैं मानता हूँ रू को ठाक हो यह यह बयानक तूफान हिशोर सुन रहे हो उमें बहुत ताकत होती है क्या बक्वास कर रहे हो निवल जाओ यहां से प्रीतम सेंग दुर्जान बेकार है चिलना आज तुम्हारी मदद के लिए कोई नहीं आएगा आज तो फैसला हम तीनों को ही करना पड़ेगा तुम मैं और चंद्रमुखी चंद्रमुखी तुम मुझे डिराने क्यों कोशिश कर रहे हो प्रीतम सेंग दर्बान कि अरे कोई है कि कहां मर गए सब के सब कोई नहीं आएगा ठाकुर कि चाहां रूप आने वाली हो वहां दूसरा कोई नहीं आ सकता है क्या हुआ है सुना नहीं आपने क्या है कि असलता जैसे दूपाव पाहल पहले इसी तरफ आरे हूं हुआ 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 ह किसका कहां कैसा खूर दिए देखो तुम्हारी तस्वीर पर अपने आप के खूर के दबे अबर आए है यह यह जरूर तुम्हारी हरकत है नहीं ठाक और नहीं इसमें यकिनन किसी और का हाथ है किसी तीसरे का हाथ तीसरे का हाथ लेकिन यहां मेरे और तुम्हारे सिवा और है आवास कैसी आवास मुझे तो मुझे तो कोई आवास सुनाई नहीं दे रही है अजीव रात है यह ठाकुर इसा रखता है जैसे यहां कोई आत्मा भटक रही है जिसकी जिंदगी का सपना दूरा रह गया है और वो यहां आने के कोशिश कर रही है आए देखरेंगे वो थर थराते साए शोलिए उसकी वह लंबी-लंबी सिख्यों के आवास खामौश खामौश बहु जिल एक हमेगी? कुएया आर हमेगी? कुएया आर हमेगी? मिन! इंचे गयोग बंगरो! वाँ वाँ! एक ररिख थाम हुआ थाँ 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 एकल बिर एकल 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 फस झाल आगे मत बढ़ो, महीं रुक जाओ, महीं रुक जाओ, मैं कहता हूँ आगे मत बढ़ो आज क्यों डरने लगे, याद है वो तुफानी रात, जब भीम सिंग मुझे उठा कर इसी हवेली में लाया था उसके बात क्या हुआ, बोलो, उसके बात क्या हुआ चुप क्यों हुआ आगे मत बढ़ना, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ मैं दर्वाज़ा खोल कर तुमारी दर बढ़ा था तुम्हे काबू में करने ना चाहा, तुम किसी तरह से बच कर भाग निकली आगे में आगे मुआ तुम्हें आगे मि पुम्हें वर लगे हुआ लए इड़ इडो wil ऐा हो लग इड़ मैं कुंड कर अ पराझ हुट पुट अ लग ओ घड लग ये कुट बुट अ लुट इडर्श कर रूःर्षा ओ मैं टरह क्कृूप टे बाल्भा झे अ Coffee. चाहााँ! काहाँ! मुझा नाँ! काहाँ! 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 ऐस्तित! और फिर तुमने मेरी लाश को हवेली की पिछले हिस्से ने तबा दिया ताकि कोई इस रास को जानना सके हाँ एक बार पहले तुम्हें मौत के खाट उता रहा था आज उस सबूत का फिर से खतम कर दूँगा ना इठाब जाओ कोई है रोश्णी रोश्णी यूर अनर अरेस्ट आफिरासत में हैं यह सब जूट है साजिश है मैं सब कुछ सुन चुका हूँ अभी अभी आपने खुद अपने जुर्म का इकबाल किया है बाकि सफाई अदालत में पेश करना सिपाई अरेस्ट कर लो इनको कर जाओ अरे यह तो मर गया इस्पेक्टर सिपाई उदर से तू देखो समल करें आए इस तरह से अज़े को कि मैं आपका बहुत ऐसान मंदू आशा जी आपकी वज़े से मैंने निया लेकिन आपको यह सब बाते कैसे मालू हुए जोने खुद नहीं जानता था यह इस बिशित की लाश को कहा द्बाया गया यहां को किसे मालू हुआ है जंदा का अंत ठाकर के अलगा और को यह नहीं जानता था है कि आपने कैसे जान लिया आपके चेहरे पर ये चीप मुस्को राहट आप चुप क्यों है मेरी बात का जवाब दीजिए विने बाबू विने बाबू माप कीजिगा विने बाबू रास्ते में तुफान के कारण मुझे आने में जरा देर हो गई अभी अभी पुलीस वाले किसी उठा कर ले गए मेरे यहां पहुंचने से पहले क्या हो गया अखामोश क्यों है विने बाबू वह वह आई थी कौन चंदा क्या मुझे बुला रही है मुझे बुला रही है विने बाबू पूला है बिर तास, जरनी टियो क्वाए माँच़ra बिरूम कर दो दो, क्वाए माँब्धाव माँ़हिं प्येशे टूम कर दोटी हिंवू जरनी टिर दोग झाली ट। चंदा चंदा और इस तरह मेरे पिछले जनम कान दुआ उस जनम में मुझे मेरी चंदा नहीं मिल सकी लेकिन जानते हो प्रकाश मरते समय मेरी यह इच्छा थी कि अगले जनम में मुझे यह जंदा जरू मिले साहब कोई मदनलाल जी ने गाड़ी भेजी है आपको लेने के लिए सुधे होगी यह मदनलाल कौन है यार मा ने फसा दिया किसी लड़की को देखना है जार रुकना लो बेटे सुना है तुमारी कंपनी यहां फाइस सार होटल बनाने वाली है जी अंकल कोशिच तो है यहां क आओ बेटी आओ सुनिये यहां मारी बेटी संधिया है तुम्हें पसंद है ना बिशे चैनम चैनम से कि जलाकी प्यासी अकिया तेरी मात निहारे इतनी साबद भी गए बीती कई बहारे आजारे पाचारी, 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 पाचार